All rounder BSS classes में आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। आज हम बात कर रहे हैं, उस दिन हमने बात की थी अध्याय ध्वनि के अंदर आयाम, आवृत्ति और आवर्त काल के बारे में। आयाम किसे कहते हैं? तो ध्वनि का, ध्वनि के अंदर जो तरंग उत्पन्न होती है या कंपन उत्पन्न होता है, उस कंपन का अधिकतम वेग है उसे आयाम कहा जाता है। और उस कम एक कंपन के अंदर जो समय लगता है, एक कंपन पूरा होने के अंदर जो समय लगता है उस समय को आवर्तकाल कहा जाता है। और आवर्तकाल को टी से, कैपिटल टी से दर्शाया जाता है। तीसरा है भाई आवृत्ति। आवृत्ति किसे कहते हैं? तो आवृत्ति एक सेकंड के अंदर कितने कंपन अधिकतम होते हैं, या कह सकते हैं कि एक सेकंड के अंदर अधिकतम कंपनों की संख्या को आवृत्ति कहा जाता है। अब हमारा आज का नया टॉपिक है वो है प्रबलता। हाँ, वो क्या है? प्रबलता है। प्रबलता, प्रबलता क्या होती है या प्रबलता किसे कहा जाता है? ठीक है भाई, अब प्रबलता क्या होती है? कभी कभार हमें ध्वनि होती है वो धीमी सुनाई देती है और कभी कभार ध्वनि होती है वो हमें तेज सुनाई देती है। उसका कारण क्या है? हाँ, उसका कारण है भाई प्रबलता। उसका कारण क्या है? प्रबलता है। ध्वनि का तेज या धीमा सुनाई देना प्रबलता कहलाता है। हाँ, प्रबलता कहलाता है। ध्वनि का तेज या धीमा सुनाई देना, ये लो, ध्वनि का तेज या ध्वनि का तेज या धीमा सुनाई देना, हाँ तेज या धीमा सुनाई देना क्या कहलाता है भाई? प्रबलता कहलाता है। हाँ, क्या कहलाता है? प्रबलता कहलाता है। ठीक है, अब यदि प्रबलता अधिक होगी, प्रबलता यदि अधिक होगी तो वह ध्वनि हमें बहुत तेजी से सुनाई देगी, वह ध्वनि हमें बहुत तेजी से सुनाई देगी। और यदि प्रबलता का मान कम होगा, प्रबलता का मान न्यूनतम होगा, तो वह ध्वनि हमें धीमी सुनाई देगी, वह ध्वनि धीमी सुनाई देगी। अर्थात ध्वनि का तेज या धीमा सुनाई देना प्रबलता का कारण है। तेज या धीमा सुनाई देना प्रबलता का कारण है। अब प्रबलता का जो मात्रक होता है वो होता है डेसिबल। डेसिबल, प्रबलता का मात्रक डेसिबल होता है, जिसे हम डीबी से दर्शाते हैं। ठीक है, अब देखिए ये प्रबलता होती है वो किस पर निर्भर करती है? तो प्रबलता आयाम के मान पर निर्भर करती है।
आयाम के मान पर निर्भर करती है। ठीक है, ये क्वेश्चन भी बहुत बार परीक्षा के अंदर पूछा जाता है कि प्रबलता का मात्रक क्या है। तो प्रबलता का मात्रक क्या है? डेसिबल। प्रबलता का मात्रक डेसिबल होता है, जिसे डीबी से प्रदर्शित किया जाता है। अब हम बात करते हैं कि प्रबलता किस पर निर्भर करती है। प्रबलता का मान होता है वो आयाम पर निर्भर करता है। किस पर निर्भर करता है? आयाम पर निर्भर करता है। ठीक है, प्रबलता यदि अधिक होगी तो हमें वह ध्वनि तेज सुनाई देगी। यदि प्रबलता का मान कम होगा, न्यूनतम होगा, तो वह ध्वनि हमें न्यूनतम या धीमी सुनाई देती है। ठीक है, प्रबलता आयाम पर निर्भर करती है। यदि आयाम, हाँ, प्रबलता होती है वो आयाम के स्क्वायर के, या कह सकते हैं प्रबलता आयाम के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होती है। ये लो प्रबलता, ये लो प्रबलता, प्रबलता आयाम के, प्रबलता आयाम के वर्ग के, वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती, व्युत्क्रमानुपाती, व्युत्क्रमानुपाती होती है। ठीक है, प्रबलता होती है वो आयाम के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होती है। ठीक है, अर्थात प्रबलता किस पर निर्भर करती है? आयाम पर निर्भर करती है। यदि आयाम का मान दो होगा तो प्रबलता का मान क्या हो जाएगा? चार हो जाएगा। क्या हो जाएगा? चार हो जाएगा, क्योंकि आयाम के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होती है, आयाम के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होती है। ठीक है, अब हम बात करते हैं प्रबलता का मात्रक। प्रबलता का मात्रक, प्रबलता का मात्रक डेसिबल होता है। प्रबलता का मात्रक क्या होता है? डेसिबल, जिसे डीबी से दर्शाया जाता है। अब यदि हम सामान्य श्वास ले रहे हैं, सामान्य श्वास, ठीक है, तो जब सामान्य श्वास लेते हैं तो प्रबलता का मान कितना होता है? तो प्रबलता का मान होता है दस डीबी, या कर सकते हैं दस डेसिबल। प्रबलता का मात्रक होता है वो होता है डेसिबल, मात्रक होता है डेसिबल। ठीक है, अब सामान्य श्वास लेते हैं उस समय प्रबलता का मान कितना होता है? तो उस समय प्रबलता का मान होता है दस डेसिबल, दस डेसिबल। और यदि सामान्य बातचीत करते हैं हम, सामान्य वार्तालाप, सामान्य वार्तालाप करते समय प्रबलता का मान होता है तीस डीबी, तीस डीबी। और यदि सामान्य यदि सामान्य यातायात यातायात चल रहे होते हैं उस समय प्रबलता का मान कितना होता है? 60 डीबी। हाँ, ये कितना नहीं, ये होता है 60 डीबी, ये होता है 70 डीबी। कितने डीबी? 70 डीबी। और यदि उद्योगों की बात की जाए कि उद्योगों के अंदर प्रबलता का मान कितना होता है, तो उद्योगों के अंदर, हाँ, औसत उद्योगों के अंदर प्रबलता का मान 80 डीबी होता है। ठीक है, यदि प्रबलता की बात की जाए तो सामान्य यातायात के अंदर प्रबलता का मान 70 डीबी होता है। यदि सामान्य हम जब वार्तालाप करते हैं उस वार्तालाप के अंदर प्रबलता का मान पूछा जाए तो 60 डीबी होता है। और यदि सामान्य श्वास ले रहे हैं तो इस श्वास के समय प्रबलता का मान पूछा जाता है तो कितनी प्रबलता होती है? 10 डेसिबल। 10, इस डीबी को बोलते हैं डेसिबल, डेसिबल, हाँ 10 डेसिबल प्रबलता का मान होता है। ठीक है, अब देखिए हमने बात की उद्योगों के बारे में, तो उद्योगों के अंदर प्रबलता का मान होता है 80 डीबी या 80 डेसिबल। ये मान होता है, ये मान सर्वाधिक होता है। क्या होता है? सर्वाधिक। ठीक है, यदि 80 डीबी से भी अधिक होता है प्रबलता का मान तो वो प्रबलता का मान हानिकारक होता है। वो ध्वनियां होती हैं वो कष्टदायक ध्वनियां होती हैं, उसे हमारे यदि कान सुनते हैं तो कान के पर्दे भी फट सकते हैं, कान के पर्दे भी फट सकते हैं। इस कारण प्रबलता का मान किसी ध्वनि के अंदर 80 डीसी या 80 डेसिबल से कम होना चाहिए, कम होना चाहिए। इससे अधिक होगा तो क्या हो जाएगा? कान के पर्दे फट जाएंगे और वह ध्वनियां कैसी ध्वनियां कहलाती हैं? कष्टदायक ध्वनियां कहलाती हैं। ठीक है, प्रबलता क्या होता है? किसी भी ध्वनि का तेज या धीमा सुनाई देना प्रबलता कहलाता है। प्रबलता का मात्रक डेसिबल होता है, प्रबलता का मात्रक डेसिबल होता है। ठीक है, अब यदि पूछा जा पूछा जाए कि सामान्य श्वास ले रहे हैं उस समय प्रबलता का मान कितना होता है, तो 10 डेसिबल होता है। और यदि ये पूछा जाए कि सामान्य वार्तालाप करते हैं उस समय प्रबलता का मान कितना होता है, तो उस समय होता है 60 डेसिबल। और यदि ये पूछा जाए कि सामान्य यातायात चल रहे हैं तो उस समय प्रबलता का मान, तो उस समय प्रबलता का मान होता है 60 डीसी डीबी या बोल सकते हैं 60 डेसिबल। और यदि उद्योगों की बात की जाए तो औसत उद्योग का जो जो ये प्रबलता होती है या औसत उद्योगों की जो प्रबलता होती है उसका मान होता है 80 डेसिबल। 80 डेसिबल होता है, ये मैक्सिमम मान होता है। इससे यदि ज्यादा हो प्रबलता का मान तो वह ध्वनियां हमारे लिए कष्टदायक ध्वनियां होती हैं और ऐसी ध्वनियां सुनने से हमारे कान के पर्दे भी फट सकते हैं। कान के पर्दे क्या हो जाते हैं भाई? फट जाते हैं। आगे हम बात करते हैं नए टॉपिक की। एक आता है तारकत्व। प्रबलता तो था कि ध्वनि कम सुनाई देती है या न्यूनतम कम सुनाई देती है या अधिक सुनाई देती है। इसका कारण क्या है? इसका कारण है प्रबलता। अब हम जिसकी बात कर रहे हैं वो है तारकत्व। तारकत्व हमने बात की प्रबलता क्या होती है, तो इससे तो ध्वनि या तो अधिकतम सुनाई देती है और या न्यूनतम सुनाई देती है। हम बात कर रहे हैं तारकत्व की। तारकत्व के कारण ही ध्वनि या तो सुनाई देती है हमें पतली और या सुनाई देती है मोटी। हाँ, ध्वनि का पतलापन व मोटापन किसके कारण होता है भाई? तारकत्व के कारण होता है। ऐसा, ठीक है, ऐसा भी परीक्षा के अंदर क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि ध्वनि का पतला या मोटा किसके कारण होता है। ऑप्शन में ये भी आ सकता है, तारकत्व आ सकता है, डेसिबल आ सकता है, माध्यम आ सकता है, कुछ भी आ सकता है, ठीक। तो उसका आंसर हमें सही क्या करना है? तारकत्व। ध्वनि का पतला या मोटा किसके कारण सुनाई देता है? तारकत्व का, का तारकत्व के कारण सुनाई देता है, ठीक है। एक होती है महिलाएं, महिलाएं, एक होता है पुरुष। हाँ, क्या होता है? पुरुष होता है। महिलाएं होती हैं उसकी ध्वनि कैसी होती है? पतली होती है। कैसी होती है? पतली होती है। और पुरुष की ध्वनि होती है वो होती है मोटी। अब ये ध्वनि पतली सुनाई देती है, इसका मतलब है कि तारकत्व का मान क्या होता है? अधिकतम होता है। अर्थात महिलाओं की ध्वनि के अंदर तारकत्व का मान अधिकतम होता है और पुरुषों की ध्वनि कैसी होती है? मोटी होती है। आवृत्ति का मान बिल्कुल भी कम होता है। इसका कारण क्या है भाई? तारकत्व का मान कम होता है। अर्थात ध्वनि का पतला या मोटा सुनाई देना तारकत्व के कारण होता है, ठीक है। महिलाओं की ध्वनि पतली क्यों होती है भाई? क्योंकि इसके अंदर तारकत्व का मान अधिक होता है। और पुरुषों की ध्वनि मोटी क्यों होती है? क्योंकि इसके अंदर तारकत्व का मान न्यूनतम होता है। हाँ, क्या होता है? न्यूनतम होता है।
एक भाई मच्छर होता है ना, मच्छर जब भिन बनाता है तो वो ध्वनि हमें कैसी लगती है? बहुत ही ऐसी पतली ध्वनि, तीखी ध्वनि लगती है। उसका कारण क्या है? उसका कारण भी यही है, क्योंकि मच्छर के भिन भिनाने में भी तारकत्व का मान अधिक होता है। तारकत्व का मान क्या होता है? अधिक होता है। और एक होता है शेर दहाड़ता है, तो शेर की ध्वनि इतनी हमें झंझनाहट वाली नहीं लगती है जितनी मच्छर की लगती है। मच्छर भिन भिनाता है तो थोड़ा कान के अंदर ऐसे कुछ लगता है, क्योंकि उसके अंदर तारकत्व का मान अधिक होता है। और जब शेर दहाड़ता है तो उस समय तारकत्व का मान कम होता है, इस कारण शेर की आवाज कैसी होती है? मोटी होती है, जिससे कान को कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। अब हम बात करते हैं कि कुछ ऐसी ध्वनियां होती हैं जो हमारे कानों को सुनाई नहीं देती हैं और कुछ ऐसी ध्वनियां होती हैं जो हमारे कानों को आसानी से सुनाई दे सकती हैं। अर्थात ध्वनि की परिसीमा, कितनी सीमा तक हम ध्वनि को सुन सकते हैं और कितनी सीमा से अधिक वाली ध्वनि को हम नहीं सुन सकते हैं। अर्थात श्रव्यता की परिसीमा, या कह सकते हैं कि ध्वनि की परिसीमा कितनी कैपेसिटी होती है जितनी हम ध्वनि सुन सकते हैं। ठीक है, श्रव्यता की परिसीमा, श्रव्यता की, ये लो भाई श्रव्यता, श्रव्यता की परिसीमा, परिसीमा, ठीक है, श्रव्यता की परिसीमा। इसके अंदर भाई तीन डेफिनेशन है। कितनी? तीन डेफिनेशन। ये लो पहली डेफिनेशन, पहली है श्रव्य ध्वनियां। हाँ, पहली क्या है? श्रव्य ध्वनियां, ठीक है। दूसरी है हमारी, यहां लिख देते हैं, पहली है श्रव्य ध्वनियां, ठीक है, और दूसरी ध्वनियां हमारी कौन सी ध्वनियां? परा अपश्रव्य, अवश्रव्य, अवश्रव्य ध्वनि या ध्वनियां। और एक होती है हमारे पराश्रव्य, पराश्रव्य ध्वनियां, ठीक है। हम बात करते हैं कि श्रव्य ध्वनियां किसे कहते हैं, अवश्रव्य ध्वनियां किसे कहते हैं, पराश्रव्य ध्वनियां किसे कहते हैं। तो सर्वप्रथम हम बात करते हैं कि श्रव्य ध्वनियां किसे कहा जाता है, ठीक है। तो श्रव्य ध्वनियां किसे कहा जाता है? ऐसी ध्वनियां जिसकी आवृत्ति का मान, देखिए हमने पढ़ा था आवृत्ति का मात्रक, आवृत्ति का मात्रक क्या होता है रे? आवृत्ति का मात्रक होता है हर्ट्ज। आवृत्ति का मात्रक क्या होता है? हर्ट्ज होता है। ठीक है, तो आवृत्ति किसे कहते हैं? एक सेकंड के अंदर अधिकतम कंपनों की संख्या आवृत्ति कहलाती है और इसका मात्रक क्या होता है? हर्ट्ज होता है। ठीक है, तो श्रव्य ध्वनियां किसे कहेंगे? ये तो हो गया आवृत्ति के बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं क्योंकि इसके अंदर आवृत्ति काम आती है। आवृत्ति किसे कहते हैं? एक सेकंड के अंदर अधिकतम कंपनों की संख्या आवृत्ति कहलाती है। इसका मान, इसका मात्रक होता है हर्ट्ज। हम बात करते हैं श्रव्य ध्वनियां। श्रव्य ध्वनियां किसे कहा जाता है? ऐसी ध्वनियां, ऐसी ध्वनियां जिसकी आवृत्ति का मान, जिसकी आवृत्ति का मान, आवृत्ति का मान 20 हर्ट्ज से, ये लो 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज होती है। ऐसी ध्वनियों को हम श्रव्य ध्वनियां कहा जाता है। ठीक है, श्रव्य ध्वनियां किसे कहा जाता है? ऐसी ध्वनियां जिसकी आवृत्ति का मान, ये लो भाई, आवृत्ति का मान 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक होती हैं, उन ध्वनियों को श्रव्य ध्वनियां कहा जाता है। इस ध्वनियों को हम आसानी से सुन सकते हैं। क्या कर सकते हैं भाई? ये लो, आसानी से नीचे सुना जाता है, सुना जा सकता है। श्रव्य ध्वनियां ऐसी ध्वनियां जिसकी आवृत्ति का मान 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक होता है, उन ध्वनियों को श्रव्य ध्वनियां कहा जाता है। और इसका जो, हाँ, ये होती है, ये ध्वनियां होती हैं जिसकी आवृत्ति का मान 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक होता है, इनके मध्य की ध्वनियों को हम आसानी से सुन सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। ठीक है, तो कितने, कितने हर्ट्ज से कितने हर्ट्ज तक की हम ध्वनियां सुन सकते हैं? तो 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक के मध्य की ध्वनियों को हम आसानी से सुन सकते हैं। ठीक है, अब आगे हम बात करते हैं, हाँ पहली हो गई भाई श्रव्य ध्वनियां, ये देखो श्रव्य ध्वनियां हो गई। ठीक है, दूसरा हम बात करते हैं अवश्रव्य ध्वनियां, ये लो अवश्रव्य ध्वनियां।
ठीक है, अवश्रव्य ध्वनियां किसे कहा जाता है? किसकी बात करेंगे भाई? आवृत्ति की बात करेंगे। किसकी? आवृत्ति की। हाँ, पहले हमने पढ़ा श्रव्य ध्वनियों की आवृत्ति कितनी होती है? 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज के मध्य की ध्वनियां श्रव्य ध्वनियां कहलाती है। श्रव्य का अर्थ होता है सुनना, मतलब इस ध्वनियों को आसानी से सुना जा सकता है। ठीक है, अवश्रव्य ध्वनियां ये वे ध्वनियां होती हैं जिसकी वे ध्वनियां, ये ध्वनियां जिसकी आवृत्ति का मान, आवृत्ति का मान कितना होता है भाई? 20 हर्ट्ज से कम होता है। 20 हर्ट्ज से क्या होता है? कम होता है। ऐसी ध्वनियों को अवश्रव्य ध्वनियां कहा जाता है। ठीक है, पहले हमने पढ़ा था श्रव्य मतलब उस ध्वनियों को सुन सकते हैं। किस ध्वनियों को सुन सकते हैं भाई? जिसकी आवृत्ति का मान 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज के मध्य होता है, उन ध्वनियों को आसानी से सुना जा सकता है। ठीक है, अब हम बात कर रहे हैं अवश्रव्य ध्वनियां। अवश्रव्य ध्वनियां किसे कहते हैं? जिसकी आवृत्ति का मान 20 हर्ट्ज से भी कम होता है, उस ध्वनियों को अवश्रव्य ध्वनियां कहा जाता है। ठीक है भाई, अब देखिए हमने बात की 20 हर्ट्ज से 20,000 के मध्य की ध्वनियों को ही सुन सकते हैं, और इसकी क्या है, 20 हर्ट्ज से भी कम है, तो इसे आसानी से क्या सुना ही नहीं जा सकता। हाँ, इसे सुनना असंभव है, हम जैसे लोग, मानव लोग नहीं सुन सकते। हाँ, ऐसी ध्वनियों को नहीं सुन सकते हैं। ठीक है, तो श्रव्य ध्वनियों को तो सुना जा सकता है, अब श्रव्य ध्वनियों को आसानी से नहीं सुन सकते। हाथी वगैरह सुन सकते हैं, उसके कान क्या होते हैं, बड़े होते हैं, इस कारण वो सुन सकते हैं। हम जैसे प्राणी अवश्रव्य ध्वनियों अर्थात बीस हर्ट्ज, बीस हर्ट्ज से कम, बीस हर्ट्ज से कम आवृत्ति वाले ध्वनियों को नहीं सुन सकते हैं। ठीक है, अब ये कैसे उत्पन्न होती है? तो ज्वालामुखी है, भूकंप है, इसके माध्यम से ये छोटी छोटी 20 हर्ट्ज वाली ध्वनियां उत्पन्न होती हैं, जिसे हाथी वगैरह सुन सकते हैं, हम नहीं सुन सकते, हम नहीं सुन सकते हैं। ठीक है, इन्हें सुना नहीं जा सकता है, जा सकता है। ओके ओके, उत्पन्न कैसे होती है भाई? उत्पन्न तो इसे उत्पन्न कौन करता है? एक तो करता है भूकंप, ये लो भाई भूकंप। दूसरा, दूसरा ज्वालामुखी, ये लो ज्वालामुखी। ओके, ठीक है, अश्रव्य ध्वनियां किसे कहते हैं? जिसकी आवृत्ति का मान 20 हर्ट्ज से भी कम होती है, ऐसी ध्वनियों को अश्रव्य ध्वनि का ध्वनियां कहा जाता है। जिसका उत्पन्न कैसे किया जा सकता है? जिसे उत्पन्न करने के लिए भूकंप और ज्वालामुखी द्वारा इसे उत्पन्न किया जा सकता है और इसे आसानी से सुना नहीं जा सकता है। ठीक है, अगली ध्वनि हमारी कौन सी ध्वनि है? ये देखो, ये हमने पहले पढ़ा श्रव्य, फिर अवश्रव्य, अब है पराश्रव्य। कौन सी श्रव्य? पराश्रव्य। पढ़ते हैं भाई, पराश्रव्य ध्वनियां किसे कहा जाता है? श्रव्यता की परिसीमा, श्रव्यता की परिसीमा, इसके अंदर आ गया पराश्रव्य, पराश्रव्य, पराश्रव्य ध्वनियां। ठीक है, पराश्रव्य ध्वनियां किसे कहा जाता है? तो ऐसी ध्वनियां जिसकी आवृत्ति का मान, ऐसी ध्वनियां, ऐसी ध्वनियां जिसकी आवृत्ति का मान, ये लो आवृत्ति का मान कितना होना चाहिए भाई? बीस हजार हर्ट्ज से अधिक होता है। हाँ, बीस हजार हर्ट्ज से अधिक होता है। ऐसी ध्वनियों को पराश्रव्य ध्वनियां कहा जाता है। ठीक है भाई, पराश्रव्य ध्वनियां किसे कहते हैं? तो ऐसी ध्वनि जिसकी आवृत्ति का मान बीस हजार हर्ट्ज से भी अधिक होता है, तो ऐसी ध्वनियों को पराश्रव्य ध्वनियां कहा जाता है। पहले हमने पढ़ा ऐसी ध्वनियां जिसका, जिसकी आवृत्ति का मान 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज के मध्य होता है, ऐसी ध्वनियों को तो कहा जाता है श्रव्य ध्वनियां, जिसे आसानी से सुना जा सकता है। दूसरा हमने पढ़ा था कि ऐसी ध्वनियां जिसकी आवृत्ति का मान 20 हर्ट्ज से भी कम होता है उसे अश्रव्य ध्वनियां कहा जाता है, जिसे आसानी से नहीं सुना जा सकता है। अगला है पराश्रव्य ध्वनियां, तो ऐसी ध्वनियां जिसे, जिसकी आवृत्ति का मान 20,000 हर्ट्ज से भी अधिक हो जाता है, तो ऐसी ध्वनियों को हम क्या कर सकते हैं? नहीं सुन, सुन सकते हैं, पर इसकी आवृत्ति अधिक होती है। ऐसी ध्वनियों को सुनते हैं तो हमारे कान के पर्दे भी क्या हो जाते हैं? फट जाते हैं। तो ये ध्वनियां भी कैसी ध्वनियां होती हैं? कष्टदायक ध्वनियां होती हैं। ऐसी ध्वनियों को हमें समझ में नहीं आती, इसे हम ध्वनि नहीं कर सकते, इसे बोलते हैं शोर। क्या बोलते हैं? शोर कहा जाता है। ऐसी ध्वनियों को शोर कहा जाता है क्योंकि बहुत ये तेजी से सुनाई पड़ती है, कान को पता ही नहीं चलता है कि ये क्या बोल रही है। और ऐसी हम थोड़ी देर सुनते हैं तो हमारे कान के पर्दे फट फट जाते हैं। इस कारण ऐसी ध्वनियों को ध्वनि नहीं कहकर क्या कहते हैं? शोर कहा जाता है। ठीक है, क्या कहते हैं? शोर कहा जाता है।
ये हो गया हमारे श्रव्यता की सीमाएं, श्रव्यता की सीमाएं। आगे हम पढ़ते हैं कर्ण के बारे में। किसके बारे में? कर्ण के बारे में। कर्ण किसे कहते हैं? कान को कहा जाता है। हाँ, अगला है हमारे कर्ण।
घिरे हुए अंधियारे को अब हम दूर भगाएँगे। घिरे हुए अंधियारे को अब हम दूर भगाएँगे। ज्ञान की ज्योत जलाएँगे, हम ज्ञान की ज्योत जलाएँगे।